हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का एक नए ब्लॉग में। और आज का ब्लॉग मैं अभी कर रही हूँ सुबह के टाइम से स्टार्ट, तो प्लीज़ आप लोग बने रहिएगा वीडियो पर। और जो लोग नए आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। और आप सभी लोगों का दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद सपोर्ट करने के लिए, अपना प्यार हमें देने के लिए। तो अभी सुबह का टाइम और मैंने यहाँ पे निकाले हैं अपनी रसोई से बर्तन बाहर, क्योंकि अभी पानी आया था तो मैंने सोचा कि मैं इनको ना बाहर ही साफ़ कर लेती हूँ। और ये टोकरी जिसमें हम बर्तन रखते हैं ये वो है। मैं इसको डेली तो साफ़ नहीं करती, पर तीसरे चौथे दिन मैं इसको साफ़ कर लेती हूँ। जिस दिन पानी आता है उस दिन साफ़ कर लेती हूँ। और ये ना ज़्यादा गंदी भी नहीं होती वैसे तो, क्योंकि इसमें साफ़ बर्तन ही रहते हैं, पर फिर भी धोना तो बनता ही है। और साथ में यहाँ पर लगाई है हमने पाइप, गैलन भर रही है पानी की, और ये पानी भरा जा रहा है पशुओं के लिए, क्योंकि अब गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी है और जितना भी पानी भरें उतना कम है। तो मैं फटाफट से ये बर्तन भी साथ-साथ में धुल लेती हूँ, पानी भी भर जाएगा और बर्तन भी धुल जाएंगे। और आज मौसम ना कुछ ख़राब ख़राब सा है। फिर ये दिन की क्लिप है, दिन को मैंने कपड़े धोए और देखिए ऐसे लग रहा है कि बरसात हो रही है, धुंध पड़ी है, बिल्कुल एकदम से धुंध जैसी पड़ी है। हालांकि बारिश नहीं हुई पर हवा और धुंध पड़ी थी। तो मैंने जितने भी सर्दियों के कपड़े थे हमारे तो वो धो दिए, क्योंकि मुझे इनको ना अब रख देना है, इनका यूज़ अब हम नहीं करेंगे। अब पतले कपड़ों की ज़रूरत होगी, मोटे कपड़ों को रख देंगे। और उसके बाद में फिर ये दूसरे दिन की क्लिप है सुबह की। तो यहाँ पर मैं सुबह सुबह ही लगा रही थी झाड़ू, और मैं झाड़ू लगा रही थी और वंशु के पास थी पाइप। तो ये आगे आगे जहाँ भी मैं झाड़ू लगा रही थी ना आंगन में, तो ये आगे आगे दौड़ता है और यहाँ पे ये मिट्टी के ऊपर सबसे ज़्यादा खेलता है, अंदर से निकलता है और इस मिट्टी के ढेर पे बैठ के खेलता रहता है। यहाँ पे रेता है ये रखा हुआ, तो इसके साथ में ये खेलता रहता है। मैं इसको बार बार बोल रही थी कि वंशु आप अंदर चले जाओ, बट नहीं, देखो इसका स्टाइल, कभी कैसे बैठ रहा है तो कभी कैसे बैठ रहा है। और हाँ, मुझे ना आप सभी लोगों से कुछ बात करनी है, चलिए आगे करती हूँ वीडियो में। अभी तो झाड़ू लगा लेते हैं, क्योंकि सुबह सुबह का बस यही काम होता है, झाड़ू बर्तन, और अगर कपड़े धोने वाला कोई अच्छा सा बार हो तो कपड़े धोने पड़ते हैं। मैंने भी कंबल, शॉल, कोटी, स्वेटर, जो भी मतलब मोटे कपड़े थे ना वो धो के रख दिए हैं। कुछ तो मैंने कल सेट कर दिए और कुछ मैं आज सेट करूँगी जैसे ही ये सूख जाएंगे, क्योंकि ये दिन के तो धोए हैं, बट दिन, कल दिन को धूप नहीं थी अच्छी, तो ये बस ऐसे ही बेकार से <clears throat> नहीं सूखे हैं। और यहाँ पे देखिए बिल्ली आ गई और चेतन स्कूल के जाने की तैयारी में। और ये ना धूप बत्ती कर रहा था पूजा वगैरह, तो नहा धो करके और ये देखिए मेरे पास आया था। ये मुझसे कुछ मांग रहा था स्कूल के लिए, मुझे ध्यान नहीं आ रहा अब क्या मांग रहा था ये, बट ज़रूर मांग रहा था और मैं इसको मना कर रही थी, तो मुझसे नाराज़ हो रहा था, मम्मा मुझे दे दो, मुझे चाहिए। तो फिर मैंने इसको बोला कि रुक जा थोड़े दिन, फिर मैं दिलवा दूँगी, कि बच्चे अक्सर ना चीज़ों के लिए ज़िद किया ही करते हैं, ये चाहिए वो चाहिए, मानते ही नहीं। और यहाँ पे मैंने झाड़ू भी कंप्लीट कर लिया।
नमस्ते।
बस नमस्ते के बाद कुछ भी नहीं आगे। चलिए आप स्कूल को तैयार हो गए? वैक्सीन की दर्द तो नहीं हो रही है?
नहीं।
अब नहीं हो रही है? अब हो रहा है, मना कर रहा है। तो जाओ फिर रोटी खाओ, चलो। के सारे काम निपटाने के बाद में फिर मैं आ गई थी पशु लेकर के, क्योंकि ये तो हमारा डेली का रूटीन है, डेली का वर्क है, ये तो करना ही पड़ेगा और इसके बिना हम अधूरे होते हैं। सही बात है, जो एक गृहिणी होती है उसको पता है कि उसको क्या करना है क्या नहीं करना है, और उसके बिना वो अधूरी होती है। सही बात है। तो सबसे पहले दिखाती हूँ मैं आपको यहाँ से इधर उधर का व्यू, और फिर मैं आप लोगों के साथ में करती हूँ बात। ये देखिए पशु मैंने आज दूसरी साइड को लाए हैं चराने, क्योंकि अब जो घासनियाँ है ना वो खाली हो चुकी है सारी, थोड़ा थोड़ा घास बचा है लोगों का, नहीं तो पूरी घासनियाँ खाली है। और मैं आई हूँ आज घर के निचली साइड को। ये देखिए ऊपर टावर, ये हमारे घर के पास है, घर के पास से भी दिखाई देता है। तो आज मैं इसके साथ हूँ निचली साइड को, और यहाँ पे जो जगह है सारी वो खाली हो चुकी है। ये देखिए, तो मैंने सोचा आज नीचे साइड को ले जाते हैं उनको चराने, पर यहाँ पे ना धुंधली धुंधली सी धूप है, और ये जो धुंधली धुंधली सी धूप होती है ना, ये सबसे ख़राब धूप होती है, इससे ना मेरे सिर में दर्द होती है। घास तो यहाँ पे काट ही दिया है लोगों ने। ये देखिए थोड़ा सा जो नीचे दिख रहा है ना, ये हमारा ही घास है और ये मुझसे ही काटने को बचा है। आजकल ना मैं दूसरी साइड जाती हूँ घास लेने, क्योंकि जल्दी हो जाता है सुबह का टाइम। पहले घास लाना पड़ता है, फिर चेतन को रोटी बनाओ, फिर उसको स्कूल भेजो। फिर ये ना यहाँ से चढ़ाई लगती है ऊपर जाने के लिए, कितनी चढ़ाई है ये देखिए। यहाँ पे ये रहा, यहाँ पे नीचे घास, और फिर यहाँ से ऊपर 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 चढ़ो। ये जो धार धार सी है यहाँ से जाना पड़ता है चढ़ चढ़ के ऊपर। और फिर ये जो टावर है इसके पिछली साइड को जाना पड़ता है। तो ये दूर लगता है मुझे, सुबह सुबह ही चढ़ना उतरना मुझसे नहीं होता, इसलिए मैं आजकल ना दूसरी साइड जाती हूँ घास लेने, वो ना बिल्कुल नज़दीक है।
तो वहीं पर जाती हूँ और अब देखूँगी इसको सुबह शाम जैसे भी टाइम लगेगा, या फिर किसी दिन जब चेतन को छुट्टी होगी तब ले जाऊँगी, ऐसे नहीं इसको ले जाना है। और पशु मेरे यहीं पर है, बकरियां पता नहीं यहीं पर है। और ये छोटे छोटे बच्चे हैं मेरे पास दो, बाकी का कोई पता नहीं कहाँ है। इनको धूप लगती है तो ये हर कहीं गुम हो जाते हैं, इनका कोई पता नहीं रहता कि ये कहाँ पर है, फिर ढूंढने मुश्किल चले जाते हैं। बस छोटी सी झाड़ी देखते हैं और उसमें छुप जाते हैं जा कर के। ये देखो, क्योंकि अभी ये नादान है, छोटे बच्चे हैं और इनको ना मस्तियाँ हैं ज़्यादा होती है, सूझी होती है, तो बस यही करते हैं। और ये एक मेरे पास ये है छोटू सा, ये मेरे साथ साथ में ही रहती है हमेशा। और यहाँ से जो चारों तरफ का व्यू है ना, बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही खुली जगह है सच में। वैसे हमारा himachal जन्नत है, जहाँ भी देखो बस खुला खुला ही नज़र आता है। देखिए ऐसे लगता है कि हर एक घाटी आसमान को छू रही हो। गर्मियों ने कर दिया है बुरा हाल और मुझे यहाँ पे बैठने के लिए छाया भी नहीं मिल रही है, क्योंकि यहाँ पे ना चारों तरफ देख रही हूँ तो पेड़ ही कम है और छोटे-छोटे पेड़ है, उनमें छाया ही नहीं, तो मैं कैसे बैठूंगी। जैसे मर्जी बैठना पड़ेगा, पर बैठना पड़ेगा। अभी साढ़े बारह बजे तक, और मैं यहाँ पे ना नौ बजे की आ गई हूँ, पौने नौ बजे की। जब चेतन स्कूल को गया था उसके बाद मैं आ चुकी हूँ, तो बैठना तो पड़ेगा ही लंच टाइम तक, क्योंकि यही नौकरी है। बैठो, पशु चराओ, गोबर उठाओ, घास लाओ, बस बच्चों को पालो। वैसे बच्चों को पालने से ना मुझे एक और वर्ड याद आया। कल मैंने डाला था वीडियो में कि कैसे जीती होगी वो औरत, कैसे बीती होगी उसकी ज़िंदगी जिसका पति शराबी हो। तो मेरी एक बहन है, उन्होंने बहुत ही प्यारा सा कमेंट किया था और मैं उनकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ इस बात से कि जो भी हर एक चीज़ जो भी होता है वो औरत को ही क्यों सहना पड़ता है। और एक बात है कि वैसे नारी में जो औरत है, नारी औरत, इसमें बहुत ज़्यादा शक्ति है, बहुत ज़्यादा। तो शायद भगवान धरती पे नहीं हर एक इंसान के साथ प्रकट हो सकते थे, इसीलिए शायद भगवान ने माँ को बनाया, नारी को बनाया, क्योंकि एक गाना भी है, कोमल है कमज़ोर नहीं, शक्ति का नाम ही नारी है, जग में जीवन देने वाली मौत भी तुझसे हारी है, कोमल है कमज़ोर नहीं। तो ये सही बात है कि औरत कोमल है पर कमज़ोर नहीं है, और शक्ति का नाम ही नारी है। पर जब ऐसे खूंखार लोग हमारे समाज में पैदा होते हैं, पुरुष जो खुद को महान समझते हैं और एक औरत की जो उसका हर जगह अपमान करते हैं, कभी उसको मेंटली तौर पे डिस्टर्ब किया जाता है तो कभी उसके साथ मारपीट की जाती है, कभी उसके साथ जब शादी होती है, शादी करके वो पराए घर में जाती है तो कुछ ऐसे लोग होते हैं उसको दहेज के लिए प्रताड़ित करते हैं, तो कुछ एक ऐसे लोग होते हैं कि अरे इसके बेटियां ही पैदा हो गई, इसके बेटा नहीं हुआ, तो सारे दोष, सारे जितने भी दोष है वो औरत पे ही क्यों क्यों लगाए जाते हैं? क्या पुरुष इन जो बातों में उनके साथ नहीं होता? अरे कैसा समाज है। एक तरफ तो कहते हैं कि जहाँ पे नारी होती है वहाँ पे लक्ष्मी का वास होता है, और एक तरफ उसी नारी को, उसी लक्ष्मी को पता नहीं कैसे कैसे तरीक़ों से, किस किस तरह से उसके साथ गलत व्यवहार किया जाता है। मैंने कल वीडियो डाली थी तो कुछ एक लोग थे जिनको वो बुरी लगी और कहने लगे कि ये है, वो है, शराबी है, वो है, किसका पति है, क्या है। बट आजकल हर घर में राम तो मिलना मुश्किल है, पर हर घर में रावण है। जहाँ भी देखो हर घर में रावण है, और कहीं ना कहीं ये रावण हमारे भाई, हमारे बाप, हमारे पिता, हमारे पति, हमारे बच्चे होते जा रहे हैं। क्यों होते जा रहे हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं हम लोग ही इनको बढ़ावा देते होंगे। किसी एक के सुधारने से कोई नहीं सुधरता, किसी एक को सुधारोगे कोई नहीं सुधरता। अगर मैं कहती हूँ अगर 90% लोग सुधरे हुए हैं तो उनमें से 10% लोग ऐसे हैं जो बिगड़े हुए हैं, और वो 10% लोग इतने बिगड़े हुए हैं कि वो पूरा जो समाज है उसको ख़राब कर देते हैं। क्योंकि जब भी हम कीचड़ में पाँव रखेंगे ना तो उसके छींटे हमारी तरफ ही आएंगे। तो कुछ इस तरह से होते हैं पुरुष। मैं तो सच बोल रही हूँ, मैं पुरुषों के ख़िलाफ़ हूँ। अब कुछ लोग ऐसा बोलेंगे मुझे कि हमें पता है तुम क्यों खिलाफ़ हो, क्यों, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। जिसका मैं साथ देती हूँ उसका, उस बात के लिए मैं साथ देती हूँ, और जो गलत है, जहाँ पे गलत है वहाँ पे गलत है। जैसे बेचारे वो लेडीज़ हैं, उनके साथ गलत हो रहा है, अरे क्यों हो रहा है? हम्म, इतनी अच्छी हैं बेचारी वो, सरकारी जॉब करते हैं, एक बेचारे यूट्यूबर हैं, फिर भी बट मर्द ना इतना लालची होता है, इतना लालची होता है कि उसका ना पेट कभी भरता ही नहीं है, भरता ही नहीं, चाहे जो मर्ज़ी कर लो, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लो, बट उसका पेट कभी नहीं भरता।
तो माफ़ कीजिएगा अगर आपको मेरी बोली हुई बात बुरी लगी। सबके मर्द ऐसे नहीं होते हैं, सबके घरों में ऐसे लोग नहीं होते हैं, बट कुछ एक घरों के लोग ऐसे होते हैं जो कि पूरे समाज को गंदा करते हैं। सब ऐसे नहीं होते, मुझे भी पता है। तो खैर आज की वीडियो मेरी बहुत बड़ी हो जाएगी। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे आप सभी लोगों से नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी। आप सभी लोग अपना ध्यान रखिएगा, सेफ रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा।